हुआ है एलो फ्रेंड्स विल्कम टू लेट्स प्रैयप है ताओले रफ़ फ़ेप्रिकेशन आप वेसर के नेक्स पार्ट में आपका सोगत है आज हम डिस्जेंट के टोलेरंस के के बारे में डिसकस करेंगे इसकी बहुत श्रिफ दो ही टॉलेरंस है जो इंपॉर्टन्स है बाकि अगर टॉलेरंस हमें रेफर करना है तो हमें एसे में कोर्स सेक्षन है डिविजन वन के यूजी एटी वन में रेफर करना पड़ेगा जहाँ पूरी डिटेल में डिशेंट्स के बारे में टॉलेरंस और भी जो बाते हो दीगी है यहाँ पर जस्ट हमने ओवर्यू के लिए कुछ दो ही है एक ओवर प्रावनिंग अंडर अंडर होनिग पार नकडिन ये सकी कि एओ टॉलरंस के बारे में डिसक्षक किया है तो देखते सब से पहले क्या है सबसे पहले लेकिए ओफर करोनिंग के बारे क्या है क्या में के अप्कोर्रेसाबित से मैक्दिमम ओऔर प्राउनिंग जो है फार्मिंग के बाद 1 1 by 4% डायमेटर से ज्यादा नहीं होना चाहिए याने हमारा डिशेंड का जो क्राउन रेडियस है वह सवा परसेंट से ज्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए जो कि परपैंडुकलर जब हम टेंप्लेट लगा के मेजर करेंगे तो वह जो रिस्टन्स है परपैंडुकलर जो ओर क्राउनिंग का वह सवा परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए इसी तरह एक अंडर क्राउनिंग से कम नहीं होना चाहिए याने कि अगर हमारा dish over crowning है तो वह 1,1 by 4% of diameter अलावड होता है और हमारे dish & under crowning है तो 5 by 8% of diameter अलावड होता है यह दो केसे से जो dish & में maximum time follow की जाते हैं और यह उलेरेंस हमें ध्यान में रखना होता है और जो knuckle radius है हमारा जो knuckle radius perfectly हमारी template के साथ match होना चाहिए यानि कि knuckle radius में कोई compromise नहीं होना जेले परहोंना चाहिए तेंपलेट को जो इसने टोलेरंस और overcome के लिए ही दिए जो हमने भी है discuss कियो उम्हिद है आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो जरूर लाइक कीजिए और हमारा चैनल सस्क्राइब पीजिए थैंक्यू फर ओजिए